आगामी कार्यक्रम प्रायोजित किया है Joyce Meyer Ministries के मित्रों और सहयोगियों ने।
यीशु हमें शैतान की शक्ति से बचाने के लिए आए थे। उसके पास शक्ति है, लेकिन हमारे पास शक्ति और अधिकार है और एक अंतर है। आप समझ सकते हैं, आदम को बगीचे पर अधिकार था और उसने उसका इस्तेमाल नहीं किया जब दुश्मन ने आके उन्हें धोखा दिया। उसने उसे अंदर आने दिया। और मैं आपको बाद में लूका अध्याय चार में बताऊँगी, जहाँ वास्तव में शैतान ने यीशु से कहा, मैं ये सब अधिकार और उनका वैभव तुझे दूँगा क्योंकि वो मुझे सौंपा गया है और जिसे चाहता हूँ उसी को दे सकता हूँ। खैर, वो सबको किसने दिया? आदम ने दिया। आदम ने दिया। लेकिन यीशु आए कि उसे उसकी जगह पर रखे और उन्हें वापस लें और अपने बच्चों को दे। लेकिन हमें जानना चाहिए सच, ताकि सच हमें आज़ाद कर सकता है। शैतान का स्वभाव है कि वो झूठ बोलता है और झूठों का बाप है, बड़ा धोखेबाज है। बाइबल कहती है कि वो गरजने वाले सिंह की नाई इस खोज में रहता है कि किसको फाड़ का है। पतरस पाँच आठ, वो घूमता है जैसे एक सिंह भूख से गरजता है, इस खोज में रहता है कि किसको फाड़ खाए। आप उसे अपनी आँखों से देखते नहीं हैं, लेकिन आप उसके काम देख सकते हैं, आप उसका असर महसूस कर सकते हैं। मैं आपको कुछ बताती हूँ, जब आप और एक दोस्त या आप और आपके बच्चों में से एक या आप और वो व्यक्ति जिससे आपकी शादी हुई है, जब आप उठते हैं, आप हर चीज़ अच्छी चल रही है और तब आप कुछ कहते हैं और आप फिर से कुछ कहते हैं और फिर आप कुछ कहते हैं और फिर वे, फिर आप कुछ कहते हैं, फिर वो कुछ कहते हैं, आप कुछ कहते हैं, वो कुछ कहते हैं, वो कुछ कहते हैं, और अब अचानक ये संघर्ष शुरू होता है और हर कोई अपनी शांति खो देता है, गुस्से में होता है, आप चले जाते हैं और वो गुस्से में होता है, आप गुस्से में होता है, फिर सिर दर्द, पेट दर्द, हर तरह के दर्द। यकीनन आपको नहीं लगता कि ये परमेश्वर है, क्योंकि यीशु ने कहा मैं आया ताकि तुम्हें शांति मिले, मैं अपनी शांति तुम्हें देता हूं, मैं आया कि तुम अपने जीवन का आनंद लो, कि तुम प्रेम में चलो। दुनिया में सबसे महान चीज है प्रेम में चलना। तो हमें संघर्ष से बहुत सावधान रहना चाहिए, हमें अक्षमता से बहुत सावधान रहना चाहिए। जब कभी आप अक्षमा को अपने दिल में रहने की इजाजत देते हैं, आप शैतान के लिए द्वार खोलते हैं, शैतान के सहायक बनते हैं। शैतान के सहायक मत बनो। हम्म। क्या आपको इसका अंदाजा है कि वहां कितने गुस्सा मसीही हैं? और मेरे खुदा, <laughs> और मैं आपसे प्रेम करती हूँ, लेकिन क्या आप जानते हैं कि आज रात यहाँ कितने ऐसे लोग हैं जो किसी पर गुस्सा है जो टीवी देख रहे हैं और आपको लगता है कि आपका क्रोध न्याय संगत है, लेकिन नहीं, आप नहीं हैं। हाँ, शायद आपके पास गुस्सा होने की वजह हो, लेकिन आपको कोई अधिकार नहीं है कि आप वैसे ही रहे। कारणों और अधिकारों में अंतर है। खैर, आपका क्या मतलब है कि मेरा कोई अधिकार नहीं है? क्या परमेश्वर को अधिकार है कि वो हम पर गुस्सा हो? आइए भी मुझे वहां नीचे मत आने दीजिए। क्या परमेश्वर को उनको अधिकार है? उनके पास हम पर गुस्सा रहने का कारण है, हमें नीचे डालने के लिए, हमें स्वीकार न करने के लिए, हमें अस्वीकार करने के लिए, लेकिन वो नहीं करते, वो नहीं करते। और बाइबल कहती है कि हमें अपने दुश्मनों से प्रेम करना चाहिए, ये बताने के लिए कि हम अपने पिता के बच्चे हैं जो स्वर्ग में हैं। इसलिए नहीं कि ये करने में मजा आता है, लेकिन क्योंकि हम परमेश्वर के संसार में उद्धार पाने की कोशिश में मदद कर रहे हैं। हम नमक और रोशनी है। क्या आपके पास जो मिला है उसके लिए किसी को प्यासा बना रहे हैं? जब आप किसी अंधेरी जगह में जाते हैं, क्या लोग बता सकते हैं कि आप में कुछ अलग है? ये पर्याप्त नहीं है कि हर हफ्ते बस चर्च में जाकर आसन पर बैठ जाना और ये सोचना कि आपको अपने स्वर्ग या कैलेंडर में रविवार सुबह का सही का निशान मिल गया है। ये पर्याप्त नहीं है। हमें बुलाया गया है संसार को परमेश्वर से मिलाप कराने के लिए। कुछ बुलाया गया है जिस तरह से मैं कर रही हूं वैसे करने के लिए, लेकिन हम सबको अपने जीवन में यह करने के लिए बुलाया गया, हम सबको। शैतान की विशेषताएं। वो परमेश्वर द्वारा रचा गया है, लेकिन परमेश्वर के बराबर नहीं है। नीति वचन सोलह, वो परमेश्वर को चुनौती देने की गुस्ताखी करता और सच्चाई को तुच्छ समझता है। यूहन्ना आठ, उसे सीमित शक्ति दी गई थी। यूहन्ना की पुस्तक हमें यह बताती है कि परमेश्वर ने उसे बताया कि वो कितनी दूर जा सकता और आगे नहीं। इसलिए आपको करना है जब आपको परेशानी हो रही है जिसे आप समझ नहीं रहे हैं, आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। यदि आपका विश्वास परमेश्वर में है और आप अपनी योग्यता के मुताबिक परमेश्वर के सामने चल रहे हैं, बाइबल कहती है कि वह हमारे ऊपर एक सुरक्षा है और परमेश्वर हमारे ऊपर कुछ ऐसा नहीं आने देते जिससे सहन करना हमारे लिए बहुत हो, लेकिन हर आजमाइश एक बिल्कुल सही समय पर वो हमेशा हमेशा बाहर आने का रास्ता प्रदान करता है।
वो प्रकाश के दूत के रूप में स्वांग पता है। दो कुरिन्थियों, वो राक्षसों के समुदाय को नियंत्रित करता है। इफिसियों छः, वो चोरी, हत्या और नष्ट करने की योजनाएँ बनाता है। यूहन्ना दस, वो उन लोगों पर राज करता है जो परमेश्वर की सुरक्षा से बाहर है और वो हम नहीं हैं। हालेलुया। इफिसियों दो, और मुझे ये अच्छा लगता है, वो हमें आजमाइश में डालने के अवसरों की तलाश करता है। लुका चार तेरह, जब वो यीशु पर सब आजमाइशें पूरी कर चुका तब वचन तेरह, यीशु ने हर एक परीक्षा में पूरा उतरने के बाद तब कहता है, जब शैतान सब परीक्षा कर चुका, वो परमेश्वर के बारे में सच्चाई छिपाने की कोशिश करता है। वो जाली वायदे देता है जिन्हें वो पूरा नहीं कर सकता। वो अपने उद्देश्य के लिए वचन को तोड़ता मरोड़ता है। और मेरा पसंदीदा है प्रकाशित वाक्य बीस दस, वो अपने भाग्य के अनुसार भुगतेगा। क्या हम पार्टी मनाने वाले हैं और उनका <laughs> भरवाने वाला शैतान? मैं प्रकाशित वाक्य बीस वचन दस पर हूं। और उनका भर माने वाला शैतान आग और गंधक की उस झील में जिसमें वो झूठा भविष्यद्वक्ता भी होगा डाल दिया जाएगा और वे रात दिन युगानुयुग पीड़ा में तड़पते रहेंगे। वो एक दुश्मन है जिसके लिए परमेश्वर का शुक्र है कि हमें प्रार्थना नहीं करनी पड़ती, कभी भी नहीं। आमीन। अब हमें वचन ने सिखाया है कि शैतान का विरोध करें और इसे करने में आप निष्क्रिय और प्रभावहीन नहीं हो सकते। ये कहना हमारी इच्छा का काम है। नहीं, शैतान तो झूठा है, या कम से कम ये सोचना कि वो बस एक दुश्मन है। शैतान के झूठों को पहचानने के लिए हमें परमेश्वर का वचन बहुत अच्छे से जानने की जरूरत है। कितनों सालों तक मैंने शैतान को मुझे ये बताने दिया कि मेरा कभी भी कुछ भी नहीं होगा और मेरा हमेशा एक तुच्छ जीवन होगा, क्योंकि मैं मेरे पिता द्वारा यौन शोषित थी और मैंने उसका भरोसा किया क्योंकि मैं और कुछ नहीं जानती थी। लेकिन अब मैं जानती हूँ, जब मैं ये जानती हूँ कि बचपन में मेरे साथ जो कुछ भी हुआ उसमें मेरी कोई गलती नहीं थी और ये कि मेरा जीवन केवल तुच्छ नहीं हो सकता, लेकिन मेरा जीवन पहले से बेहतर हो सकता है। मेरे साथ जो हुआ उसका इस्तेमाल परमेश्वर दूसरे लोगों की मदद करने में कर सकते हैं कि वो मेरी मुसीबतों के लिए मुझे दुगना देते हैं, कि वो हमारे उद्धारक और हमें बहाल करने वाले हैं। लेकिन अब मैं जो विश्वास करती हूँ उसके लिए मुझे लड़ना पड़ा। मेरे खुदा, मैं निंदा, शर्म और दोष के बोझों के नीचे रहती थी और ये मेरी समस्याओं में से एक सबसे बड़ी समस्या थी। सालों साल तक मैं तो ये भी जानती थी कि कितनी बार मैंने अपने मुँह से ये चिल्ला कर कहा, वचन के अनुसार मेरी धार्मिकता मसीह के द्वारा परमेश्वर में है, मुझे Yesumasi के लहू के द्वारा उसके साथ सही बनाया गया है और मैं निंदा के तहत नहीं रहूँगी। आपको गलत एहसासों का परमेश्वरों के वचन के साथ सामना करना चाहिए, न कि उन्हें अपने ऊपर हावी होने देना चाहिए। आपको अपना मन परमेश्वर के वचन से तरोताजा करना चाहिए। एक आलसी मसीह विजयी नहीं हो सकता और कोई दूसरा आपको स्पून फीड नहीं कर सकता जब आपको उसकी जरूरत पड़े। आपको जरूरत है स्वयं का वचन, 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 अध्ययन, अध्ययन करने की। आमीन। हमें दुश्मन का विरोध जरूर करना चाहिए। याकूब चार सात, इसलिए परमेश्वर के अधीन हो जाओ और शैतान का सामना करो तो वे तुम्हारे पास से भाग निकलेगा। अब शैतान का विरोध करने का सबसे आसान तरीका है कि परमेश्वर के अधीन हो जाओ, और हम इस बारे में और बात करेंगे एक दूसरे संदेश में। यह अद्भुत है कि केवल साधारण आज्ञाकारिता की कितनी शक्तिशाली होती है। <laughs> इसे सिर्फ करो। अगर परमेश्वर ये कहते हैं तो इसे करें, क्योंकि वो गलत नहीं है और न ही वो अपना मन बदलने वाले हैं। और अगर परमेश्वर कहते हैं ये करो और आशीषित रहो, ये करो और शापित हो, तो आपको पूरी तरह सुनिश्चित होना है कि वास्तव में क्या होने वाला है। इसे समझने के लिए आपको किसी साइंस की जरूरत नहीं है। मैं आपके सामने जीवन और मृत्यु रखती हूँ तो आपको सही चुनना होगा। बस अगर आप ये नहीं समझ सकते कि आप इनमें से कौन सा चाहते हैं तो जीवन चुनें। आइए भी आप केवल अपने लिए निर्णय नहीं ले रहे हैं कि आप और आपके वंशज एक अच्छा जीवन जी सकते हैं। वे निर्णय जो मैंने लिए उन्होंने मेरे बच्चों पर प्रभाव डाला, ये मेरे नाती पोतों को प्रभावित कर रहे हैं और आशापूर्वक और प्रार्थना पूर्वक कई अन्य लोगों को प्रभावित करते हैं और फिर वे लोग दूसरे लोगों को प्रभावित करते हैं और इसी तरह से ये चलता रहता है। वो न कभी ये करने के लायक था और न कभी हो पाएगा। शैतान ये इतना शक्तिशाली है कि रोक नहीं सकते। ये एक आदमी द्वारा शुरू हुआ। मत्ती अध्याय सोलह वचन इक्कीस। Yesu हमारे बहुत उत्तम उदाहरण हैं। उन्होंने शैतान को फटकारा, उन्होंने शैतान का विरोध किया और अगर उन्हें जरूरत थी तो फिर हमें जरूरत क्यों नहीं होगी? ईश्वरीय रूप में उन्हें जरूरत नहीं थी, लेकिन एक इंसान के रूप में वो हमारे लिए एक उदाहरण बन के आए और उन्होंने दुश्मन का विरोध किया। Yesu ने यहाँ समय बिता के हमें जीना कैसे चाहिए ये सिखाया।
चेला होने का मतलब है अपने आप को अनुशासित करके किसी दूसरे के जैसा बर्ताव करना। मत्ती सोलह तेईस। अब वचन इक्कीस से शुरू करते हुए ये कहता है, उस समय से यीशु अपने चेलों को बताने लगा कि मुझे अवश्य है कि यरूशलेम को जाऊँ और पुरनियों और महायाजकों और शास्त्रियों के हाथ से बहुत दुख उठाऊं और <laughs> मार डाला जाऊँ और तीसरे दिन जी उठूं। तो वो अपने चेलों के साथ थोड़ी बातचीत कर रहे हैं, बैठकर उनके साथ एक छोटी सी मीटिंग। अब दोस्तों, ये समय आ गया है जिसके बारे में तुम्हें बताने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं वहाँ यरूशलेम जा रहा हूँ। वे वास्तव में मुझे बुरी तरह पीटने और मारने वाले हैं और मुझे सलीब पर चढ़ाने वाले हैं। अब आप जानते हैं पतरस, आपको लगेगा कि खैर बहुत अच्छी प्रतिक्रिया देता है इस पर। पतरस उसे अलग ले जाकर झिड़कने लगा कि हे प्रभु परमेश्वर न करे, तुझ पर ऐसा कभी न होगा। उसने फिर कर पतरस से कहा है, शैतान मेरे सामने से दूर हो, तू मेरे लिए ठोकर का कारण है, क्योंकि तू परमेश्वर की बातें नहीं पर मनुष्य की बातों पर मन लगाता है। यीशु को ये जानकारी थी कि शैतान पतरस को इस्तेमाल करके उसे नियमित रूप से दूर करने की कोशिश करने वाला था, और इसलिए उन्होंने फौरन उसे फटकारा और कहा, तू मुझे परमेश्वर की मर्जी करने से रोक नहीं सकता। कितनी बार लोग करते हैं, शैतान किसी व्यक्ति का इस्तेमाल करके आपको परमेश्वर के पास जाने से रोकता है, या किसी व्यक्ति का इस्तेमाल करके समझौता करके पाप में खींचता है, या किसी ऐसे संबंध में जिसमें आपको चोट पहुंचे। क्या हो सकता है अगर आप कहने की हिम्मत करें, मुझसे दूर रहो। आप कुछ लोगों को जगा सकते हैं, या कम से कम अगर आप किसी के मुंह पर यह कहना नहीं चाहते तो अपनी पीठ घुमाकर कहे, चुप हो जा शैतान। मुझे एक पतरस पाँच नौ अच्छा लगता है, ये मेरा बहुत पसंदीदा वचन है। विस्तारित बाइबल में ये कहता है, उसके शुरुआत में ही शैतान का विरोध करो। मुझे ये अच्छा लगता है। उसका मतलब है हमें ज़रूरत है तैयार रहने की और हमें ज़रूरत है सक्रिय और जागते रहने की। बाइबल कहती है, जाग जाओ सोने वाले मसीहियों, सचेत रहो, जिंदा हो। आप जानते हैं कितनी बार बाइबल कहती है देखो और प्रार्थना करो। ये हर किसी की गलतियों को देखने के बारे में बात नहीं कर रहा है। आपके जीवन में काम करने की कोशिश कर रहे दुश्मन से बचो, सक्रिय रहो, जागते रहो, सचेत रहो। और जैसे ही आप उसे आपके विरोध में आने की कोशिश करते देखते हैं या किसी भी तरह की बाधा में आपको डालने के लिए आप प्रार्थना करें या आप अधिकार ले लें, आप विरोध करें, आप फटकारें। वो कौन से कुछ तरीके हैं जिनसे हम शैतान की सहायता कर सकते हैं? <laughs> खैर, बस गुस्सा हो जाओ और गुस्सा रहो, ये काम करेगा। इफिसियों चार छब्बीस और सत्ताईस, क्रोध तो करो पर पाप मत करो। अब इस पर ध्यान दे, ये नहीं कहता कि कभी गुस्सा मत करो। गुस्सा एक भावना है जो हम में है और ये समय समय पर भड़कता है जब कोई हमसे ठीक बर्ताव नहीं करता या जब हम जो सोचते हैं वो नहीं होता। लेकिन ये कहता है कि आप गुस्सा तो कर सकते हो लेकिन पाप न करें। इसका मतलब है कि अपने क्रोध को हल करें, उसे संभालें। सूर्य अस्त होने तक तुम्हारा क्रोध न रहे। इसका मतलब है अगर आप नाराज हैं तो आज रात बिस्तर में जाने से पहले नाराजगी दूर करें। ओ, ओ, तुम गलत इमारत में घुस गए तब ओ, ओ तुम कल रात अपनी अज्ञानता के लिए माफी मांग सकते थे, लेकिन आज रात नहीं। सूर्य अस्त होने तक तुम्हारा गुस्सा न रहे। वचन सत्ताईस, और न शैतान को अवसर दो। क्या आप शैतान की सहायता कर रहे हैं या उसका विरोध कर रहे हैं? यहाँ आपके गुस्से के साथ ये करने की जरूरत है। जब आप किसी पर गुस्सा होते हैं और आपको <laughs> गुस्सा काबू करने में बहुत मुश्किल हो रही है और हो सकता है कि वे वास्तव में इसके लायक हो, हो सकता है उन्होंने कुछ ऐसा किया हो जो वास्तव में गलत है, तो आप कहीं जाएं प्रार्थना करें। मुझे याद है मैंने एक बार परमेश्वर से कहा था, मैं तब तक इसको छोड़ने वाली नहीं हूं जब तक आप इस पर काबू पाने में मेरी मदद नहीं करते। मैं यहां से बाहर आने वाली नहीं जब तक वहां वापस आने के लिए आप अपना अनुग्रह मुझे नहीं देते। मैं डेव पर नाराज थी और डेव से बात करें। एक पवित्र हिंसा भी होती है। आइए भी हम सबको हिंसक होना आता है, लेकिन हमें इसे सही दिशा में ले जाना चाहिए। एक पवित्र हिंसा भी होती है जो हमें होनी चाहिए और ये हिंसा उन चीज़ों के विरुद्ध होनी चाहिए जो हम में से हेरा फेरी करने की या हमें काबू करने और हमसे वो जीवन चुराने की कोशिश करते हैं। अक्षमाशीलता, दो कुरिन्थियों दो दस और ग्यारह। यदि तुम किसी को क्षमा करते हो, पौलुस कहता है, जिसका तुम कुछ क्षमा करते हो उसमें भी क्षमा करता हूं, क्योंकि मैंने भी जो कुछ क्षमा किया है, यदि किया हो तो तुम्हारे कारण मसीह की जगह मैं होकर क्षमा किया है। अब वचन ग्यारह को देखें कि शैतान का हम पर दांव न चले, क्योंकि हम उसकी युक्तियों से अनजान नहीं। उसने कहा कि हमें दुश्मन के बारे में कम जानकारी नहीं है। खैर, आज रात मैं आपको जानकारी दे रही हूं कि अगर आप में अक्षमा है तो आप दुश्मन को अवसर दे रहे हैं और इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप क्या सोचते हैं कि आप कितने न्याय संगत है? परमेश्वर हमें इसे न करने के लिए कह रहे हैं, तो हम अपने को परमेश्वर के अधीन कर दें और उस अधीनता में हम खुद ब खुद दुश्मन का विरोध करते हैं। ये मेरे रोंगटे खड़े कर देता है जब मैं इस बारे में बात करती हूँ। और इस तरह हमारी गवाही को ठेस लगती है। और किस तरह संसार में बस इससे ज्यादा लोग हैं जो गड़बड़ी में और उलझन में हैं। आपको क्या लगता है कि दुनिया में क्या होगा अगर हम में से हर एक हम जो अपने को मसीह कहते हैं दुनिया से बाहर निकलकर उनकी जैसा ही बर्ताव करें? वूहू! वू! अब यहाँ एक है जिसके साथ हम रह सकते हैं, शिकायत कर सकते हैं। ओ खैर, ये पाप नहीं है। हाँ, एक कुरिन्थियों दस नौ और दस। आपको ये संदेश अच्छा लगेगा, लेकिन अगर आपको नहीं लगे तब भी मुझे लगता है ये वचन परमेश्वर की तरफ से है। क्या आप शैतान का विरोध कर रहे हैं या शैतान की सहायता कर रहे हैं? <laughs> हमें प्रभु को परखना नहीं चाहिए, न कि उनकी सहनशीलता को आजमाए और न उनके लिए मुसीबत बने। <laughs> मुझे ये अच्छा लगता है। हमें लगता है हम आजमाइश में होते हैं। <laughs> परमेश्वर जैसे है तुम में होने चाहिए हो, और न हम प्रभु को परखे जैसा उनमें से कितनों ने किया और सांपों के द्वारा नाश किए गए, और न तुम कुड़कुड़ाओ जिस रीति से उनमें से कितने कुड़कुड़ाए। वह इज़राइलियों के बारे में बात कर रहा है और नाश करने वालों के द्वारा नाश किए गए वो मृत्यु थी। इज़राइलियों के साथ एक उदाहरण है जहां उनकी कुड़कुड़ाने और शिकायत की वजह से कैंप में प्लेग फूटा और उनमें से तेईस हजार एक दिन में मर गए। और फिर उन्हें एक रहस्योद्घाटन मिला और बाइबल कहती है हमने पाप किया है। बहुत बढ़िया, तेईस हजार जीवन नाश हो गए और तब हमें ये मिला। लेकिन हमारे पास परमेश्वर का वचन है और हमें समय से पहले खबर मिलती है। आमीन। मैं आपके सामने रखती हूँ जीवन और मृत्यु, अच्छाई और बुराई। आपके पास मौका है, गुस्सा रहिए या इस पर काबू करें, या तो अक्षमाशील रहें या क्षमा करें, कड़वाहट रखें या आपके साथ जो हुआ है उससे बेहतर बने। हमारे पास धन्यवाद देने का एक मौका है या उस चीज के लिए जो हमारी तरह से सही नहीं होती। प्रेम में न चलना। ओ my, हम्म, खैर इसके बारे में एक दूसरे संदेश में भी है।
मत्ती सात कहता है, दोष मत लगाओ कि तुम पर भी दोष न लगाया जाए, क्योंकि जिस प्रकार तुम दोष लगाते हो उसी प्रकार तुम पर भी दोष लगाया जाएगा। और वास्तव में ऐसा है, अगर आप इस सबसे आगे बढ़ के वचन छह पर आते हैं, वो कहता पवित्र वस्तु कुत्तों को न दो। और मेरा मानना है कि पवित्र, परंतु जिसके बारे में वो बात कर रहा है वो है हमें परमेश्वर द्वारा दी गई प्रेम करने की योग्यता। पवित्र वस्तु कुत्तों को न दो, ऐसा न हो कि वे उन्हें पांव तले रौंदे और पलट कर तुमको फाड़ डाले। एक और बहुत ही स्पष्ट वचन है कि जब हम प्रेम में नहीं चलते और समीक्षात्मक और आलोचक होते हैं तो हम दुश्मन के सामने वो चीज़ डालते हैं जो परमेश्वर ने हमें दी है, जो बहुत ही कीमती है। मैं जानती हूँ आपको इस बारे में सोचना चाहिए। और आखिर में एक वचन और यूहन्ना चौदह तीस, गलत समय में गलत बोले गए शब्द द्वार खोलते हैं दुश्मन के लिए। यीशु ने अपने चेलों से कहा, मैं अब से तुम्हारे साथ और बहुत बातें ना करूंगा, क्योंकि इस संसार का सरदार आता है। वो शैतान के बारे में बात कर रहे हैं। अब इसे देखें, और मुझ में उसका कुछ नहीं, उसमें से और मुझ में कुछ भी समानता नहीं है। मेरे में ऐसा कुछ नहीं जो उसका है और उसका मुझ पर कोई अधिकार नहीं है। और वो ऐसा हो सकता है, अगर मैं आपके लिए इसका विस्तार करूं तो वो कुछ ऐसा कह रहे हैं, इस दबाव के समय में मैं अपना मुंह नहीं खोलने जा रहा हूं ताकि उसे मेरे जीवन में प्रवेश न करने दूं जैसा वो चाहता है। मुझे वो वचन अच्छा लगता है, लेकिन शैतान आ रहा है। वचन इकतीस कहता है, परंतु ये इसलिए होता है कि संसार जाने कि मैं पिता से प्रेम करता हूँ और जिस तरह पिता ने मुझे आज्ञा दी मैं वैसे ही करता हूँ और मैं पिता के साथ पूरी सहमति में हूँ। अब लूका चार छः, मैं अपनी शेखी बघारता है कि संसार का पूरा राज्य उसके हाथ में सौंपा गया था और वो बात कर रहा था आदम के बारे में, जब उसने परमेश्वर से उसे जो दिया था उसे ठुकरा दिया। दुश्मन के झूठों को सुनकर अब मैं बस आपको इतना कहना चाहती हूँ, परमेश्वर ने आपको एक जीवन दिया है और प्रभाव का एक खास क्षेत्र दिया है और आपको इसका प्रबंध करना है। अपने आपका प्रबंध करना आपका काम है। अपने आर्थिक प्रबंधन करना, उन चीजों का प्रबंध करना जो आपकी है, ये मेरा काम है। परमेश्वर न केवल मुझे एक सेवकाई दी है उसमें होने और उसका आनंद लेने के लिए, लेकिन उन्होंने उसका प्रबंध करने और जिम्मेदारी भी मुझे दी है।
आपको अधिकार बिना ज़िम्मेदारी नहीं मिलती। कृपया मेरी बात सुनें, आपको अधिकार बिना ज़िम्मेदारी नहीं मिलती। हमें परमेश्वर से ये अधिकार मिलने वाला नहीं है दुश्मन पर इस्तेमाल करने के लिए और इन महान जीवनों को पाने के लिए अगर हम ज़िम्मेदारी नहीं लेते जो कि हमारे जीवनों के प्रबंध हैं। मैं आज रात आपसे केवल ये कहना चाहती हूँ, अपने जीवनों के प्रति और उन चीज़ों के लिए जो परमेश्वर ने आपको दी है उनके लिए जिम्मेवार न होकर आप केवल दुश्मन के लिए दुआ नहीं खोलें। उन्होंने आपको स्वास्थ्य दिया है, लेकिन उसे संभालना और अपनी देख रेख करना आपकी ज़िम्मेदारी है। आमीन। Yesumasi में विश्वास होने के नाते आपके पास अधिकार है। खैर, हमें दुश्मन के आक्रमण को पहचाना सीखने की ज़रूरत है। ये वो समय है जब वो हमारे जीवन में प्रवेश करने की कोशिश करता है। हमें उसके विरोध में आना चाहिए अधिकार और शक्ति के साथ जो परमेश्वर ने हमें दी है। याकूब चार सात कहता है, इसलिए परमेश्वर के अधीन हो जाओ और शैतान का सामना करो तो वो तुम्हारे पास से भाग निकलेगा। परमेश्वर आपको आशीष दे। आपके देने से वास्तव में यहाँ घर में और संसार में बहुत फ़र्क पड़ता है। हमारे पास संसार भर में लोगों की मदद के बहुत से अवसर हैं, लेकिन हमें आपकी मदद की ज़रूरत है ताकि हम उनकी ज़्यादा मदद कर सकें। जब हम एक साथ जुड़ते हैं, जब हम मिलकर भागीदार होते हैं, तब हम वास्तव में मसीह के लिए संसार भर पर प्रभाव डालते हैं। क्या आप प्रार्थना पूर्वक विचार करेंगे और आर्थिक भागीदार बनेंगे? आप और ज़्यादा जानकारी हासिल कर सकते हैं हमें फ़ोन करके और हमारे किसी भी ऑपरेटर से बात करके, या आपको केवल प्रार्थना करने की ज़रूरत है और देखें आप क्या महसूस करते हैं। परमेश्वर आपसे निरंतर देने के आधार पर क्या चाहते हैं। हमें फ़ोन करें या हमें लिखें, वेब पर जाएँ और कहें मैं एक भागीदार बनना चाहता हूँ, परमेश्वर के कामों का एक हिस्सा बने, और मैं आपसे वादा कर सकती हूँ कि आप जो दूसरों के लिए करते परमेश्वर आपके लिए दुगना करेंगे।
Joyce Meyer Ministries में आप हमारे लिए बहुत ही कीमती हैं, जितना कि आप जानते हैं। हम आपकी सराहना करते हैं और इस सेविकाई को दुनिया भर में संभव बनाने के लिए हम अपने दोस्तों और सहभागियों को धन्यवाद देते हैं। हम साथ मिलकर भूखों को खाना खिलाते हैं, गरीबों को कपड़े देते हैं और कई देशों में सुसमाचार बांटते हैं। अपना प्रार्थना निवेदन भेजने के लिए कृपया आज ही संपर्क कीजिए। हमारे स्रोतों के बारे में और भी जानिए। Joyce की सभाओं की सूची देखिए। हमारे साथ सहभागी बनने के लिए, क्योंकि हम दुनिया भर में मसीह के प्रेम को बांटते हैं।
इसका खर्च उठाया है Joyce Meyer Ministries के मित्रों और सहयोगियों ने।